तो Micromax अपना वादा निबा रहा है और Micromax ने रिलीस कर दिया है latest software update Micromax के InNote 1 के लिए और ये कोई ऐसा वैसा कोई छोटा सा update नहीं है काफी बड़ा update है और इसमें बहुत सारे नए improvements, नए features हमको camera related देखने को मिल जाएंगे 639 MB का जो है ये update है तो अगर आप InNote 1 यूज़ कर रहे हो update करने से पहले इस वीडियो को देख लो यहां मैं बात करेंगे कौन-कौन से features नए आए है इस update में हमें क्या मिल रहा है PR Tech Films, amazing tech videos देखने के लिए आज ही subscribe कीजिए PR Tech Films आपको स्वाग एते हैं अपडेट आ चुका है Micromax के InNote 1 में 639 MB का ये update है इस update को करने से पहले एक चीज़ का हमेशा धियान रखना in fact कोई भी phone आपके पास में 50% बैटरी उसमें होनी चाहिए तो यहां जो प्रोसेस हैं ये 10 से 15 मिनट का समय ले लेता है कई बार तो यहां फड़ा फट से जो है मैं इसके प्रोसेस को complete करता हूँ update करता हूँ उसके बाद मैं दिखाता हूँ features नहीं क्या-क्या आए है तो मेरा जो phone है वो अब update हो चुका है तो सबसे पहले इस update में आपको जो है December का security patch मिल जाएगा उसके बाद यहां पर इस update के अंदर camera में क्या-क्या improvement हुई है वो मैं आपको बतायता हूँ तो back camera से start करते हैं back camera में आपको सबसे पहले अगर video option में जाएंगे आप settings पे जाएंगे तो आपको EIS का option मिल जाएगा यानि कि electronic image stabilization जो अभी तक काफी लोग demand कर रहे थे वो अब आपको Micromax के InNote 1 में मिल जाएगी फिलाल मैं यहां पर देखिए मैं टेस्ट भी कर रहा हूँ थोड़ा से camera को move भी कर रहा हूँ तो stability काफी सही मिल रही है तो अगर आप अपने InNote 1 से videos को shoot कर रहे हैं मैं बताओं तो आपको और क्या option यहां पर मिलता है अब यहां पर हम चलते हैं एक बार photo में यहां पर portrait mode जो है front और rear camera दोनों का portrait mode जो है उसमें आपको अब manual aperture setting का option मिल जाता है तो पहले यहां पर edge detection वाली जो problem आ रही थी थी ना थोड़े बहुत edges को detect नहीं कर पा रहा था इसका camera front और back camera दोनों का portrait mode जो है अब यहां पर जो है almost काफी हद तक इंप्रूव हो चुका है यहां पर मैं आपको एक छोटा सा sample दिखाता हूँ वो भी और phones के साथ में तो यहां पर एक picture देख रहे हैं जिसमें आपको in note 1, real music और redmi note 9 टीनो photos जो है daylight में लीवी हैं यहां पर यह जो है portrait mode है तो आप देख सकते हैं यहां पर अब edge detection कितना सहीं मिल रहा है और colors भी काफी हद तक जो है natural देखने को मिल जाते हैं तो यह काफी बढ़िया option मुझे अब यहां पर जो है लग रहा है portrait mode में इसके अलावा अगर मैं setting में जाऊं तो यहां पर हमको raw mode का option मिल जाता है अब raw mode में क्या होता है कि जब आपको फोटो क्लिक करेंगे raw mode को enable करने के बाद में वैसे आप चाहे तो इसको disable भी कर सकते हैं या आपके use के उपर depend करता है अगर आपको इसकी need है तो तो वहां पर raw mode को enable करने के बाद में आपकी जो फोटो है वो दो format में save हो जाएगी jpg और .dng में अब इसके लावा front camera में एक नया option आपको मिल जाएगा अगर आप front camera में जाएगे तो आप वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा HDR का option तो यह पहले नहीं था इन नोट 1 में अब HDR का option आ गया है अगेन में यहां पर एक sample दिखाता हूं daylight condition में Realme 6 और Redmi Note 9 की भी HDR mode की यहां पर कुछ pictures हैं तो आप यहां पर comparison देख सकते हैं daylight में कित्ती बड़िया फोटोस मिल रही है हमको इन नोट 1 में HDR mode जो इसमें आया है front camera में काफी बड़िया तरीके से इस समय जो है काम कर रहा है front camera में time lapse का option भी आ चुका है उसको enable करने के लिए यहां पर screen पर मैंने कुछ दिखा दिया कि किस तरह से आप इसको enable कर सकते हैं आपको more में जाना है और उसके बाद में time lapse enable करने के बाद में आप camera स्विच कर सकते है time lapse का option पहले इस phone में नहीं था front camera में वो अब यहां पर हमको देखने को मिल गया है तो वह रूल इस update के अंदर आपको camera improvement बहुत जादा मिलने वाली है Micromax के innote 1 में अगर मैं यहां पर एक और sample दिखा हूँ आपको जो बिलकुल normal mode में लिया गया है तो वहां पर आप यहां पर comparison देख सकते हो इसके साथ में आने वाले आसपास के जो और devices हैं Realme 6 और Redmi Note 9 तो यहां पर innote 1 की जो normal pictures हैं बिना किसी portrait mode बिना किसी HDR mode के वो भी बहुत बढ़िया यहां पर देखने को मिल जाती हैं तो इस update के अंदर आपको camera में बहुत सारी नई चीज़े देखने को मिल गई हैं इसके लावा security patch latest वाला मिल गया है आपको December का जो की बाकी phones में भी December का ह यहां भी मिल रहा है अब user interface जो है वो भी थोड़ा सा smooth हो गया है क्योंकि minor काफी सारे bugs ऐसे होते हैं जो हमें पता नहीं चलते as a user वो भी यहां पर fix हो चुके हैं तो यह updates अब जो है batches में roll out होती है हर company यही करती है क्योंकि जो update push out होती है वो batches में होती है मुझे मिल चुक क्राम और facebook पे मुझे जरू follow कर डीजेगा description में सारे link से अगले video मिलता हूँ